तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं जो बताने जा रहा हूँ वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए फ्रेंड, बहुत ज़रूरी। यानी कि इस वीडियो को मैक्सिमम 10 मिनट अगर आप अपना टाइम निकाल कर देख लेते हैं तो फ्रेंड आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होने से, बहुत ज़्यादा आपकी पर्सनल चीज़ें लीक होने से बच सकते हैं फ्रेंड। बहुत ज़्यादा इस वीडियो में आपके लिए पहले ही मैं बताने वाला था आपको कि यार पहले इस वीडियो को बना के आपको बताने वाला था, लेकिन थोड़ा दिक्कतों की वजह से पहले नहीं बना पाया मैं, लेकिन इस वीडियो को थोड़ा लेट ला रहा हूँ, उसके लिए मैं सॉरी कहूँगा फ्रेंड। लेकिन इस वीडियो को प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आज स्किप तो करें ही मत प्लीज़ फ्रेंड। इस वीडियो में जो बताने जा रहा हूँ उस बात को ध्यान रख लें। तो फ्रेंड जैसे कि आप सभी लोगों को पता है इस टाइम पे चाइना और इंडिया की जो बीच में हालात चल रहे हैं उसे लेकर सारे लोग जानते ही हैं, सभी उस बारे में जानते हैं। तो फ्रेंड वहीं पे कुछ चाइना के जो एप्लीकेशन हमारे मोबाइल फ़ोन पे हैं वो हमारे पर्सनल फ़ोन की बायो यानी कि हमारा पर्सनल डाटा, हमारे मोबाइल का पर्सनल डाटा बहुत ज़्यादा बहुत लोगों का जो है वहाँ पे जो है लोग उस बायोडाटा को चुरा ले रहे हैं, यानी कि आपके एप्लीकेशन के माध्यम से वो डाटा अपने फ़ोन पे वो चला रहे चला दे रहे हैं फ्रेंड। और यानी कि जिन लोगों ने कोई चाइनीज एप्लीकेशन में फ्रेंड, यानी कि जो चाइनीज एप्लीकेशन हमारे फ़ोन में, अगर वो फ़ोन में चाइनीज एप्लीकेशन कोई ऐसे एप्लीकेशन में आपने अपने bank के अकाउंट का नंबर या bank अकाउंट का कोई भी चीज़ शेयर की है तो फ्रेंड प्लीज़ जल्दी जितना जल्दी हो सके वहाँ से उसे डिलीट कर दीजिए और उस जो है App को अपने फ़ोन पे रखें ही मत फ्रेंड। जितने भी हो सारी एप्लीकेशन को अपने फ़ोन पे बिल्कुल डिलीट कर दें चाइनीज एप्लीकेशन, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा भारत के बहुत ज़्यादा लोगों का जो है फ़ोन में से बायोडाटा और उनके पर्सनल इन्फॉर्मेशन सब जो है वहाँ से hack हो रहा है, यानी कि वहाँ से hack हो रहा है, यहाँ की पर्सनल बायोडाटा वहाँ पे लीक हो रही है, यानी कि बताया जा रहा है। और वो हाइड फाइलें हैं, कुछ हाइड फाइलें हैं या फिर कुछ ऐसे हाइड एप्लीकेशन आपके फ़ोन में होंगी चाइना की जो आपको पता नहीं चल पाएंगी कि यार ये चाइनीज एप्लीकेशन है या इंडिया की। वो सब मैं आपको आगे बताऊंगा कि आपने क्या करना है, उन कौन सी एप्लीकेशन चाइना की अपने फ़ोन से कैसे पता करें, ये तो मैं सब बताऊँगा ही आपको। और पर्सनल ये भी बताऊँगा कि वो एप्लीकेशन को बंद कैसे करें, उस एप्लीकेशन से जो आपकी इन्फॉर्मेशन जा रही है वो सब चीज़ें बंद कैसे करनी है फ्रेंड। पहले इस बात को ध्यान पे रख लें कि अगर अपना कोई भी बायोडाटा, आपकी पर्सनल चैटिंग, आपके पर्सनल जो चैटिंग है, जो आपके पर्सनल वो है इन्फॉर्मेशन, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपके जो पर्सनल bank के अकाउंट से जो रिलेटिव हैं, अगर आपने कहीं पे अपने bank अकाउंट का नंबर, एटीएम का नंबर या फिर ऐसे कोई भी वेरीफाई के लिए या किसी चीज़ के लिए अप्लाई कर लिया है तो फ्रेंड वो तुरंत आपको हटाना पड़ेगा, तुरंत फ्रेंड, क्योंकि चाइना बहुत जो है बुरी चीज़ आप जानते हैं, उन लोगों ने इस टाइम पे बहुत जो है इन लोगों को नुकसान पहुंचा दिया है, बहुत सारे लोगों को इससे जो है बहुत ज़्यादा जो है नुकसान हो चुका है, यानी कि वो लोग तो अब परेशान हो ही चुके हैं। इसीलिए आप लोगों को सूचित करना बहुत ज़रूरी था कि वो कौन सी एप्लीकेशन है जो आपने अपने फ़ोन से डिलीट कर देनी है।
तो फ्रेंड मैं कोई भी इतनी जल्दीबाजी में आपको कोई चीज़ नहीं बताता। इससे पहले भी मैंने आपको कोई भी इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं बता रखी हैं, लेकिन आज जो बताना है वो बहुत ज़रूरी है फ्रेंड, इसलिए बहुत ज़रूरी है फ्रेंड ये बताना आपके लिए। मैंने तभी इसमें इतना तेज़ बोल पा रहा हूँ, इसलिए इतनी जल्दी जल्दीबाजी में आपको बता रहा हूँ ताकि आपकी प्लीज़ फ्रेंड आपसे रिक्वेस्ट है, इसीलिए फ्रेंड आप हमारी फैमिली की तरह हो। अगर आपकी कोई पर्सनल चीज़ लीक हो जाती है, पर्सनल चीज़ को वहाँ पे hack कर लिया जाता है, जिससे कि आपको बाद में दिक्कत हो सकती है, ब्लैकमेलिंग हो सकती है, कुछ भी फ्रेंड आपको हो सकता है। इसीलिए आपको कोई पर्सनल जैसे मैसेज किए जा सकते हैं, आपके पर्सनल मैसेज कहीं पे वो किए जा सकें जिससे कि दिक्कत में आप आओगे। आपके bank, bank अकाउंट से हज़ारों hack हो सकते हैं, यानी कि आपका bank अकाउंट, आपके पर्सनल ईमेल, यानी कि बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो आपने कहीं पर अगर लॉगिन कर दिया है, वहाँ पर वो बायोडाटा भर दिया है तो उसे मिटाना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड, क्योंकि अगर वो नहीं मिटा तो आपको बाद में बहुत दिक्कत हो सकती है, बहुत ज़्यादा परेशानी में पड़ सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इसीलिए आज आपको ये बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं ऐसे ही एप्लीकेशन से रिलेटेड वीडियो लाते रहता हूँ कि आपको सूचित कर सकूँ सारी चीज़ें, इसीलिए आपको ये भी मुझे बताना बहुत ज़रूरी था। इसलिए हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अपनी पर्सनल डाटा कोई चाइनीज़ एप्लीकेशन में बिल्कुल ना रखें। चाइनीज़ एप्लीकेशन सारे अपने मोबाइल फ़ोन से डिलीट कर दें फ्रेंड, क्योंकि ये बहुत जो है हरामी लोग हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड आप जानते हैं इस टाइम पे हालात कैसे हैं। तो पहले चीज़ जो आपको करनी क्या है, आपके फ़ोन में वो एप्लीकेशन कहाँ से आ रही है, वो एप्लीकेशन कहाँ से आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन चुरा ले रही है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में देखोगे आप। आपको अपने पहले तो आपको एक चीज़ करना है, सारी एप्लीकेशन डिलीट करनी है। वो कौन सी एप्लीकेशन है आपको, अब इससे आप कन्फ्यूज हो जाएंगे कि यार पहचानूं कैसे, वो सब मैं बताऊंगा। इसीलिए चलो हम वीडियो में आप आपको आगे ये बता देता हूँ कि वो एप्लीकेशन डिलीट कैसे करनी है, वो एप्लीकेशन है कौन। इसके लिए एप्लीकेशन आपको जो है डाउनलोड करने की पड़ेगी प्ले स्टोर से, ठीक है। तो यहाँ पे प्ले स्टोर में जाके आपने सबसे पहले सर्च करना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से आपने करना है रिमूव चाइना, China App, इसे आप करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे देगा, लेकिन आपने तीसरे नंबर वाले पे आपको जो दिखाई दे रहा है China App स्कैनर, आपने इसे जो है डाउनलोड कर लेना है अपने फ़ोन में फ्रेंड, क्योंकि इसे डाउनलोड करना बहुत ज़रूरी है। इसे सबसे पहले और भी ऐप्स रिमूव पर मिलेंगे, वो नहीं, केवल सिर्फ चाइना के App, और कहीं भी कंट्रीज़ के मैं नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ चाइना के इस टाइम पे ऐप को आपके फ़ोन से डिलीट करवाना मेरी बहुत जो है जिम्मेदारी बन चुकी है कि आपको मैं कोई नुकसान ना पहुंचने दूं। इसलिए फ्रेंड प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आपने क्या करना है, इससे एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में सबसे पहले जो है डाउनलोड कर लेनी है। अब आपको आगे बताऊंगा कि इसमें क्या करना है।
तो फ्रेंड ये एप्लीकेशन जैसे ही आपके फ़ोन में जो है वो होगी, ये आपने क्या करना है, यहाँ से देख सकते हैं इस टाइप का इंटरफेस आएगा। तो आपने क्या करना है, उस बैक आना है, उसके बाद दोबारा इस एप्लीकेशन को ओपन करना है अपने फ़ोन। यहाँ पे जो वो होगा, यहाँ पे जो है देखो अभी मेरे फ़ोन में मैंने तो सारे डिलीट कर दिए एप्लीकेशन। फ्रेंड मैं आपको बता दूं, मैंने अपने फ़ोन पे ऐसी कोई भी एप्लीकेशन नहीं रखी है, वरना अगर मैं अपने फ़ोन पे ऐसी कोई भी चाइनीज़ एप्लीकेशन रखा रहता तो यहाँ पे वो एप्लीकेशन शो हो जाती, यहाँ से वो एप्लीकेशन यहाँ पे दिखाई देती कि चाइनीज़ एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इस टाइम पे है करके, यानी कि यहाँ पे वो शो हो जाती। तो यहाँ से मैंने क्या कर लिया, वो पहले ही अपने फ़ोन से सारे चाइनीज़ एप्लीकेशन डिलीट कर दिए हैं। तो आप इस एप्लीकेशन को जब ओपन करेंगे तो यहाँ पर वो सारी एप्लीकेशन आ जाएंगी जो चाइनीज़ हैं। तो वो चाइनीज़ एप्लीकेशन क्या करना है, आपने डिलीट कर देनी है। यहाँ पे वो शो होंगी, यहाँ पे शो होंगी तो आपने यहाँ से जो है डिलीट कर देनी है वो एप्लीकेशन, तब जाके जो है ये अपने ये आपके फ़ोन पे दिखाई देगा कि ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में, और ये आपके फ़ोन से डिलीट हो जाएंगी। जब आप डिलीट कर देंगे उसके बाद इस टाइप का इंटरफेस आएगा डिलीट होने के बाद। अगर इस टाइप का इंटरफेस नहीं आता, आप एप्लीकेशन ओपन करते हैं और आपको यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन दिखाई देती है तो वो तुरंत ही डिलीट कर दें, वो एप्लीकेशन को तुरंत ही डिलीट कर दे फ्रेंड, ताकि आपको बाद में बहुत ज़्यादा तकलीफ ना हो करके, यानी कि आपका पर्सनल बायोडाटा, आपके पर्सनल ईमेल, आपके पर्सनल नंबर से, आपके पर्सनल सारे चीज़ें से दूसरे लोगों को ईमेल किया जाएगा, गलत यूज किया जाएगा, आपके bank अकाउंट से पैसा hack हो सकता है, आपका अकाउंट hack हो सकता है, बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि चाइना वाले कितने वो हैं आप इस टाइम पर जान सकते हैं, इस टाइम पर देख सकते हैं जो हालात चलें। इसलिए फ्रेंड प्लीज़ रिक्वेस्ट है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और इसमें बता देगा कि कौन सी चाइनीज़ एप्लीकेशन है, वो सारे डिलीट होने के बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और एक चीज़ आपको मैं और बताऊंगा जो कि आपके फ़ोन पे Chinese application Google Play Store से भी इंस्टॉल नहीं हो पाएंगी, आपको सूचित कर दिया जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, प्ले स्टोर में जाके आपको क्या करना है वहाँ से, क्योंकि उससे जो भी आपके पर्सनल इन्फॉर्मेशन कहीं जा रही है तो फ्रेंड वहाँ पे आपको सूचित कर दिया जाएगा, ईमेल भेज दिया जाएगा या आपको वहाँ पे कोई उस टाइम पे मैसेज आ जाएगा। वो सारे मैं आपको चलो दिखा देता हूँ। एप्लीकेशन आपके फ़ोन में ना आ जाए या ऐसी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में कोई इंस्टॉल ना हो कि जो चाइनीज़ एप्लीकेशन है और जो आपका पर्सनल जो है बायोडाटा कहीं और पे जो है निकल सकती है, उससे जो है आपका पर्सनल बायोडाटा चोरी हो सकता है, वो सब आपको बंद करना होगा। और वो कहाँ से बंद करना होगा, वो एप्लीकेशन कहाँ से आपकी बंद हो जाएंगी, वो एप्लीकेशन आना या वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में चलेंगी नहीं या इंस्टॉल ही नहीं होंगी, वो सारा जो है मैं इस वीडियो में आपको एक सेटिंग बताऊंगा आपके प्ले स्टोर में। आपने वहां पे जाके देखना है, चेक करना है कि ये जो है ऑन है या बंद है। वो सेटिंग अगर ऑन है तो सही है, लेकिन अगर बंद है तो फ्रेंड प्लीज़ उसे ऑन कर लें, रिक्वेस्ट है उसे ऑन कर ले फ्रेंड। तो अब आपने क्या करना है, यहाँ से अपने थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे प्ले प्रोटेक्ट दिखाई देगा आपको, नीचे ये दिखाई दे रहा है प्ले प्रोटेक्ट, तो यहाँ पे आपने क्या करना है, इसमें क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे बहुत सारे जो है आपको नीचे ये जो रिफ्रेशिंग का पहले तो ये दिखाई देगा, नो यहाँ पे ये दिखाई देगा, ओके गुड दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपने इसे रिफ्रेश करने, इस इसे रिफ्रेश करने के बाद अगर आपके पास कोई ऐसा कोड आता है या आपको यहाँ पे कोई ईमेल मिलता है तो ये समझ लेना फ्रेंड कि आपके फ़ोन में कोई ऐसी एप्लीकेशन आ चुकी है जो आपका जो है बायोडाटा कहीं और पे शो कर रही है, उससे आपके फ़ोन का शो जो है hack होने की पूरी जो है वहाँ पे संभावना बन चुकी है, यानी कि आपका फ़ोन hack होने वाला है या हो चुका है, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पे ध्यान रखें। और ऊपर ये सेटिंग का निशान दिखाई दे रहा है, ये दो चीज़ें, ये दो चीज़ें हर फ़ोन में तो ऑन रहती है, लेकिन आपने गलती से कभी बंद कर दी हो तो याद रखें कि इन्हें ऑन रखना है, इनको बंद नहीं करना है फ्रेंड, इन्हें हमेशा ऑन रखना है, क्योंकि अगर आप इन्हें बंद करोगे तो फ्रेंड आपको ईमेल वहाँ से नहीं आएगा, आपके फ़ोन में वो एप्लीकेशन आ जाएगी, आपको पता नहीं चलेगा, आपका सारा बायोडाटा कहीं और लीक हो जाएगा, यानी कि आपको डाटा वहाँ पे चला जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। तो क्या करना है, इस सेटिंग को ऑन रखना है। तो यहाँ पे इसे रिफ्रेश कर दें, ओके गुड लिखा रहा है, कोई नीचे नहीं आ रहा है तो नो टेंशन है, जा ही नहीं सकता। और अगर नीचे कोई आपको मेल या वो आए तो फ्रेंड उससे के बाद की आगे की कोई मैं ऐसी वो नहीं बता सकता। अगर मेल आ चुका है तो फ्रेंड उसके लिए आपको कुछ नहीं, अपना मैं कह रहा हूँ कि फ़ोन ही चेंज कर लें, क्योंकि वरना अगर इसमें कोई ऐसी पर्सनल चीज़ें हैं फ़ोन के अंदर जिससे आप सोच रहे हैं कि मैं मुसीबत में पड़ जाऊंगा, तो फ़ोन ही बदल लें या फ़ोन ही छोड़ दें, क्योंकि ये बहुत सारे जो है आपके एम आई नंबर ऐसे फ़ोन के बहुत सारे आपको दिक्कतें खड़ी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपको नुकसान करा सकते हैं। तो याद रखें, अगर आप सारे पहले से ही जो है सावधानियां बरतेंगे तो बाद में नुकसान होने की इतनी सी भी कोई सावधान जो है वहाँ से संभावना नहीं रहेगी। तो फ्रेंड याद रखें, जो मैंने आपको बता रखा है वो बिल्कुल ध्यान में रखें। पहला, अपने फ़ोन में कोई चाइनीज़ एप्लीकेशन डाउनलोड ना करें। दूसरा, अपने फ़ोन में वो एप्लीकेशन जो मैंने आपको बताई चाइनीज़ एप्लीकेशन रिमूवर स्कैनर जो बताई, उसे आपने डाउनलोड कर लेना, चेक कर लेना कि कोई ऐसी एप्लीकेशन तो नहीं है। और थर्ड, यहाँ से अपनी सेटिंग को ऑन रखना है और वहाँ जाके चेक कर लेना है कि वो सेटिंग ऑफ तो नहीं है, या वहाँ पे रिफ्रेश करके देखना है कोई मेरे पास मेल या यहाँ पे कोई जो है एसएमएस तो नहीं आया। ये चीज़ों का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यार कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी फ्रेंड, क्योंकि ये वीडियो थोड़ा लेट लाया मैं, लेकिन आपको मैंने पहले सूचित कर दिया है फ्रेंड, इसीलिए अगर लेट आई है उसके लिए मैं सॉरी कहता हूँ आपको, ठीक है फ्रेंड। लेकिन आपको मैंने जो बताया उसे फॉलो कर ले, अगर आपको इससे पहले पता नहीं था, क्योंकि इससे पहले भी इस टॉपिक पे वीडियो टेक्निकल गुरुजी और टेक्निकल बॉस इन जो है बड़े-बड़े यूट्यूबरों ने भी पहले इसमें इस टॉपिक पे वीडियो बना के लोगों को सूचित कर दिया है, जिनके बहुत मिलियन जो है सब्सक्राइबर हैं, लाखों करोड़ों सब्सक्राइबर हैं जिनके, उन्होंने भी लोगों को सूचित पहले कर दिया है। लेकिन मैं आप लोगों को सूचित नहीं कर सका पहले, लेकिन अब मैंने आपको बता दिया है फ्रेंड, ताकि आप जो है कोई ऐसी एप्लीकेशन ना अपने फ़ोन पे इंस्टॉल करें चाइनीज़, ना डाउनलोड करें।
जिससे आपको जो है नुकसान हो सके। तो फ्रेंड क्योंकि मैं अपने इस चैनल पे ऐसे ही टेक्निकल वीडियो लाते रहता हूँ, एप्लीकेशन से रिलेटिव वीडियो लाते रहता हूँ, नहीं नहीं वो सारी जो एप्लीकेशन से रिलेटिव वीडियो लाता हूँ फ्रेंड, आपको हर चीज़ के बारे में एकदम प्रूफ सहित बता देता हूँ। इसीलिए फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार नए आए हो तो आपने क्या करना है, इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर देना है। एंड इसी प्रकार के टेक्निकल वीडियो और देखनी है तो मेरे चैनल पे चले जाएं फ्रेंड। और ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना एंड कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी फ्रेंड। और इस वीडियो को एक रिक्वेस्ट और है कि जितना ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली वालों के साथ, सभी के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें, उन्हें भी बता दें कि अपने अगर आप कोई ऐसे अपने फ़ोन से ही Google पे या इस टाइप का कोई चीज़ करते हैं, अगर आपके फ़ोन में जो है चाइनीज़ एप्लीकेशन है तो उससे आपको नुकसान होगा, उन्हें सारी जो है डिटेल में आपने बता देना है फ्रेंड। तो क्या करना है, इस वीडियो को शेयर कर देना है, ठीक है। तब तक के लिए अलविदा, मिलते हैं अगली कोई न्यू टेक्निकल वीडियो लेके। Thank you so much. तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए आए तो चैनल को यूँ सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि उससे क्या होगा कि कोई भी मैं नई टेक्निकल वीडियो लाऊं तो उसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो अपने भाई के चैनल को।